नमस्कार, मैं हूं प्रवीण और आप देख रहे हैं अपना सबसे भरोसेमंद चैनल India time 24 news. Dwarka district के पूर्व ACP राजेंद्र सिंह के Retirement के मौके पर ऑल dwarkaresidence फेडरेशन ने एक सम्मान कार्यक्रम का आयोजन किया, जिसमें द्वारका के तमाम लोगों ने राजेंद्र सिंह को बुके के साथ सम्मानित किया। देखिए ये रिपोर्ट। द्वारका डिस्ट्रिक्ट से ACP राजेंद्र सिंह लगभग 30 वर्षों की सर्विसेज के बाद 31 अक्टूबर को रिटायर हो गए। इस मौके पर ऑल dwarkaresidence फेडरेशन ने एक सम्मान समारोह का आयोजन किया। यहां पहुंचे तमाम लोगों ने ACP राजेंद्र सिंह के साथ अपना अनुभव साझा करते हुए कहा कि उन्हें गर्व है कि उन्हें ऐसा ACP मिला। बता दें, राजेंद्र सिंह ने Nirabhaya रेप केस जैसे तमाम मामलों में पुलिसकर्मी के तौर पर अहम भूमिका निभाई है। ADRF के प्रेसिडेंट अजीत स्वामी ने कहा, राजेंद्र सिंह ने अपनी सर्विसेज के दौरान द्वारका को कई अपराधों से मुक्त किया है, इसलिए फेडरेशन उनका शुक्रगुजार है।
जो हमारे राजेंद्र जी ACP Dwarka थे, उन्होंने ऐसे ऐसे काम किए कोई पुलिस ऑफिसर सोच भी नहीं सकता था। उन्होंने Nirabhaya का केस रिजॉल्व किया अपना। पहले जब वो आए थे तो स्नैचिंग बहुत होती थी द्वारका में, बैड एलिमेंट घूमते थे, पार्कों में दारू पीते थे, जुआ खेलते थे। इनके ज्वाइन होते ही वो राजेंद्र जी ने सब बंद करा दिए। और हम चाहते हैं जितने ऑनेस्ट हैं और जितने 24 घंटे द्वारका के लिए एक्टिव रहते थे, आप 2 बजे उनको फ़ोन करो कि सर हम ऑल dwarkaresidence फेडरेशन से बोल रहे हैं, वो बोलेंगे हाँ जी जी बोलो सर, ऐसे ऐसे पार्क में जुआ खेल रहे हैं। तो उन्हें उसी टाइम 12 बजे 2 बजे बंदे भेजे अपने पुलिस वाले।
इस दौरान Nirabhaya की मां आशा देवी भी मौजूद रही। आशा देवी राजेंद्र सिंह के साथ अपना अनुभव साझा करते हुए भावुक हो गई। उन्होंने कहा कि Nirabhaya को इंसाफ दिलाने में राजेंद्र सिंह की अहम भूमिका है।
देखिए, अगर nirbhyacase को हम लें तो जो इनकी टीम थी, इन लोगों ने बहुत अच्छे से उसका जांच पड़ताल किया। सबसे ज़रूरी है कि जो धाराएं लगाई गई थी सारे धाराएं पूरी हो गई। आज इन एसपी साहब की टीम की बदौलत आज उन चारों को फांसी हुई, Nirabhaya को इंसाफ मिला।
अब लेंगे छोटा सा ब्रेक और ब्रेक के बाद आपको दिखाएंगे इस सम्मान समारोह के दौरान राजेंद्र सिंह ने मीडिया से क्या कुछ कहा।
भगत चंद्रा हॉस्पिटल विश्व की सभी आधुनिक और बुनियादी सुविधाओं से परिपूर्ण एक world class multi speciality hospital. Mahavir enclave Palam Dabri road पर स्थित साउथ वेस्ट दिल्ली का एकमात्र मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल, जहां 24 घंटे आपकी सेवा में उपलब्ध हैं वेल क्वालिफाइड डॉक्टर्स और हेल्पिंग स्टाफ। डॉक्टर CM भगत द्वारा स्थापित भगत चंद्रा हॉस्पिटल, आपकी सेहत का ख्याल रखना ही इसकी प्राथमिकता है, वो भी अफोर्डेबल रेट्स में।
और ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। मीडिया से बातचीत में Rajendra singh ने अपना अनुभव साझा करते हुए क्या कहा, जरा सुनिए।
दिन है ये हर आदमी के जीवन में आते हैं, मेरे में भी आया है। द्वारकावासी बहुत ज़्यादा जो है उन्होंने मुझे फेलिसिटेट किया, उनका प्यार मिला मुझे। लगातार पिछले 4-5 दिन से लगातार जो है वो मेरी विदाई समारोह एक तरह से कर रहे हैं रिटायरमेंट की उसमें। और मुझे ऐसा लगता है कि डेली जैसे जैसे रिटायरमेंट फंक्शन आते हैं तो रिटायरमेंट वर्ड से मुझे लगता है कि मैं हर फंक्शन के बाद एक साल अपना जो है वो इंक्रीज़ करता जा रहा हूँ और 70 तक पहुँच जाऊँगा शायद 31 तक जब पूरा होऊंगा तो बजाय 60 के 70 हो जाएगा। पर ये एक लाइटर साइड में है। पर I am fully contented what I did in police as well as in the public domain. I am fully contented कि मुझे बड़ी खुशी है कि मैं एक बहुत शानदार फोर्स से रिटायर हो रहा हूँ और मेरा एक एक कतरा जो है उस फोर्स के लिए हमेशा बना रहेगा। आज मैं सिर्फ मेरी यूनिफॉर्म से मैंने अपनी रखी है, लेकिन दिल से मैं हमेशा पुलिस ऑफिसर था और रहूँगा। और जनता का जो काम करने का जो जज्बा था वो पहले भी ऐसा ही था और बिना वर्दी के भी मैं उसी ढंग से जो है जनता को अपनी तरफ से पूरे प्रयत्न करूँगा कि उनको सुकून दे सकूँ किसी भी कैपेसिटी में। तो यही मेरा उद्देश्य रहेगा आने वाले।
इस बात में कोई दोहराए नहीं है कि इससे पहले DWARKA डिस्ट्रिक्ट के किसी भी ACP को इतनी सम्मानजनक रिटायरमेंट नहीं मिली है। इस खबर में फिलहाल इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए India Time 24 news. नमस्कार।
खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।